हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे इस चैनल nanhe kids में। आज हम सीखेंगे कि कैसे आप अपने बच्चों को मैथ्स में परफेक्ट बना सकते हैं, उन्हें कैसे घर पे बहुत ही अच्छे और इजी मेथड से पढ़ा सकती हैं। कई पेरेंट्स को लगता है कि हम अपने बच्चों को अच्छा नहीं पढ़ा सकते, पर मैं आपको बता बताना चाहूँगी कि आप अपने बच्चों को बहुत ही आराम से और अच्छे तरीके से कैसे घर पे पढ़ा सकती हैं, क्योंकि मदर ही होती है जो बच्चों को बहुत अच्छे से पढ़ा सकती है। आप उसकी पहली टीचर है, इस बात का आप पूरा ध्यान रखें। तो चलिए शुरू करते हैं मेरी आज की ये वीडियो।
तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा आज का टॉपिक है ऐड, जैसा आप देख रहे हैं। मैं आज पिगी बैंक के थ्रू बच्चों को add karna सिखाऊंगी। हम पिगी बैंक बैंक के थ्रू बच्चों को add karna इसलिए सिखा रहे हैं ताकि हमें अपनी स्टडी को इंटरेस्टिंग बनाना है, बच्चों की स्टडी को इंटरेस्टिंग बनाना है। इससे क्या होता है, बच्चे का इंटरेस्ट डेवलप होता है स्टडी की तरफ। तो मैंने यहाँ कुछ कॉइन्स बनाए, जैसे आप देख रहे हैं, येलो और वाइट कलर के। हम बच्चों को बोलेंगे ये आपको मामा ने दिए हैं और ये आपको वाइट वाले कॉइन्स डैडी ने दिए हैं, आपको ये पिगी बैंक में डालने हैं। बच्चा बहुत इंटरेस्ट से इस काम को करेगा। वन टू थ्री फोर फाइव। मामा ने कितने कॉइन्स दिए आपको? फाइव। उसे लिखने के लिए कहें। फिर डैडी वाले कॉइन्स को आप काउंट करवाएं। वन टू थ्री फोर। डैडी ने कितने कॉइन्स दिए आपको? फोर। अब बच्चों को सारे कॉइन्स को काउंट करने के लिए कहें। बच्चों को इसमें बहुत इंटरेस्ट आता है। मेरा बेटा तो सारा दिन कभी कुछ कभी कुछ इसमें काउंट add करता रहता है। वो घर की सारी चीज़ें जो भी उसे कागज़ वगैरह मिलते हैं वो सब इसमें डाल देता है। One two three four five six seven eight nine. बच्चे को या नाइन लिखने के लिए कहेंगे। फाइव प्लस फोर नाइन। इस तरीके से आप बच्चों से कह सकते हैं कि आज आपको दादी ने कितने टॉफी दी थी? टू। तो बच्चे को टू कॉइन्स डालने के लिए कहें। वन टू, और साथ में उसको लिखवाते भी रहे हैं आप। और दादा ने कितने टॉफी दी थी? थ्री। वन टू थ्री, और थ्री लिखने के लिए कहें। फिर उसे सारे कॉइन्स निकाल के काउंट करने के लिए कहें। बच्चों को ये बताना है कि हम इन सबको ऐड कर रहे हैं और इस जो हमने ये साइन बनाया है इसको ऐड बोलते हैं, प्लस बोलते हैं। जब भी हम इस साइन को देखें तो हम सब चीज़ों को प्लस करके काउंट करें। One two three four five.
कितनी टॉफी हो गई आपके पास? फाइव। ये तो हुआ हमारा पिगी बैंक के थ्रू कॉन्सेप्ट। एक कॉन्सेप्ट ये होता है कि आजकल बच्चों के पास इस तरीके के ब्लॉक्स भी मिलते हैं, शायद आपके बच्चे के पास भी होंगे, तो हम इन ब्लॉक्स के थ्रू भी बच्चों को सिखा सकते हैं। आप बच्चों को ये फ्लैश कार्ड दीजिए। मैंने इस तरीके के फ्लैश कार्ड बनाए हैं, जैसे यहाँ मैंने लिखा है थ्री, और बच्चों को बताइए, और ये प्लस का साइन होता है, ये भी बच्चों को सिखाना है, और ये टू। तो आप बच्चों को कहें पहले आप थ्री वाले थ्री ब्लॉक्स को लेकर आए, वन टू थ्री। अब टू ब्लॉक्स लेके आए, वन टू। अब ये क्या बनाया मैंने, प्लस। अब इससे क्या होता है, इस साइन से हमें ये सब ऐड करने होते हैं। अब इन्हें हम काउंट करेंगे, one two three four five, कितना हो गया, फाइव। अब बच्चे को कहें कि इसमें से फाइव वाला फ्लैश कार्ड मुझे दो, फाइव। इस तरह से भी आप बच्चे को करवा सकते हैं। जब हम नोटबुक में बच्चों को काम करवाते हैं तो हम उसे इस तरीके से काम देते हैं, जैसे three plus three is equal to, तो आप बच्चों को यहाँ one two three plus one two three, अब इन्हें काउंट करने के लिए one two three four five six, six हो गया। इस तरीके से आप बच्चों को ऐड करवाएं। तो गाइस आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करें और मेरी और मैथ्स की वीडियो देखने के लिए आई बटन पे क्लिक करें। Thanks for watching my video.